सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फेसबुक Messenger को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, अपने फेसबुक अकाउंट को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, आज के वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली बताऊँगा कैसे अपने डीएक्टिवेट कर सकते हैं messenger account को। तो यहाँ पर चलिए वीडियो को जान लेते हैं कैसे हमें करना होगा। सबसे पहले आपको करना अपने Messenger पर आना है। Messenger में आने के बाद आपको थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऊपर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सेटिंग पर क्लिक करिए। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ये बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको डार्क मोड और इसके नीचे एक्टिव स्टेटस देखने को मिल रहा है। एक्टिव स्टेटस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल रही है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपली एक्टिव स्टेटस को बंद करना होगा। यहाँ पर show when you are active है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने अनटिल I change it है, इसको सिलेक्ट कर लीजिए। या तो आपका फॉर वन आवर होगा तो अनटिल I change it पर क्लिक करके आपको पॉज कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हो चुका है। यहाँ से आना है अब बैक। बैक आने के बाद आप डायरेक्टली आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको अकाउंट सेटिंग देखने को मिल रही है। अकाउंट सेटिंग में आइए। अकाउंट सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है सबसे ऊपर, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको मैनेज अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको डायरेक्टली मैनेज अकाउंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर अकाउंट के सामने आपको डीएक्टिवेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। डीएक्टिवेट पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ आप देख पाएंगे for your security please re enter your password. तो आपको अपने अकाउंट का पासवर्ड डालना होगा। जैसे आप पासवर्ड डालकर कंटिन्यू करते हैं तो आपका अकाउंट जो है यहाँ से आप डीएक्टिवेट कर पाएंगे। तो यहाँ ही कुछ आपको मैंने आपको बताना था। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। यहाँ से पासवर्ड डालकर आप कंटिन्यू करेंगे तो आपका अकाउंट आप डीएक्टिवेट कर पाएंगे ईजिली। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। अगर आप वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you.